हेलो बच्चों, स्वागत है आप लोगों के अपने YouTube channel Siksha Hub में। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग हिंदी में पढ़ने वाले हैं वाच्य को। वाच्य एक हिंदी का ऐसा टॉपिक है जिसमें स्टूडेंट बहुत ज़्यादा गलती करते हैं और उनको अच्छे से समझ में नहीं आ पाता है। इस वाच्य से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं उसमें बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, आज हम लोग वाच्य को बहुत ही बेहतरीन ढंग से पढ़ने वाले हैं ताकि जैसे और बच्चे करते हैं उस तरीके से आप इसके प्रश्नों को हल ना करें और मेरे बताए हुए तरीके से हम जिस कंसेप्ट को बताते हैं उसको फॉलो करके इसके प्रश्न को आप हल करें ताकि आप गलती करने से बचें। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज हम वाच्य पढ़ेंगे और मुझे ऐसा उम्मीद है कि आप इस लेक्चर को ध्यानपूर्वक देखेंगे और इसके नोट्स भी बनाएंगे। तो बाबू, आज हमारा हिंदी में पंद्रह लेक्चर हो चुका है और स्टूडेंट मुझे ऐसा लगता है कि कुछ और टॉपिक बचे हैं हिंदी में और कुछ ही टॉपिक को कंप्लीट करके हम लोग हिंदी को पूरा कंप्लीट कर देंगे, यानी कि हिंदी का सिलेबस हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए बाबू, पहले आज हम लोग वाच्य को पढ़ते हैं, उसके बाद और सारे बातों पे चर्चा हम लोग करेंगे। चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले वाच्य पढ़ते हैं तो वाच्य के बारे में जान जाते हैं कि आखिर वाच्य किसे कहते हैं, वाच्य क्या है। तो स्टूडेंट ज़रा ध्यान से सुनिएगा, क्रिया के उस परिवर्तन को वाक्य वाच्य कहते हैं जिसके द्वारा इस बात का बोध होता है कि वाक्य के अंतर्गत कर्ता, कर्म या भाव में से किसी किसकी प्रधानता है। प्यारे स्टूडेंट, मैं आपको सीधे सीधे में बताऊं तो देखिए, क्रिया के जो क्रिया है हमारे उसके परिवर्तन को वाच्य कहते हैं, जिसके द्वारा, किसके द्वारा, तो क्रिया के द्वारा, ठीक है, सॉरी वाच्य के द्वारा, जिसके द्वारा इस बात का बोध होता है कि वाक्य के अंदर जो हमारे वाक्य के अंतर्गत यानी कि अंदर जो कर्ता, कर्म या भाव में से किसी की प्रधानता होती है। तो इसका कहने का मतलब यही है स्टूडेंट कि आपको उसमें यही बताया जाएगा कि इसमें किसकी प्रधानता है। किसी वाक्य में आपको उसमें कर्ता या कर्म या भाव की प्रधानता को प्रतीत कराया जाएगा, बोध कराया जाएगा और उसी को हम लोग वाच्य कहते हैं। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग देखते हैं और समझते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए प्यारे स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं वाच्य के हमारे कितने भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं। कौन कौन से? पहले है हमारे कृत्यवाच्य, दूसरा है हमारा कर्मवाच्य और तीसरा है हमारा भाववाच्य, जैसे कि आप यहाँ पे देखे होंगे। तो देखिए, आपसे मैं बता दूं कि आप नोट करेंगे कि वाच्य के हमारे कितने भेद होते हैं, तो तीन होते हैं। वो कौन कौन से हैं? तो कृत्यवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य होते हैं। समझ रहे होंगे मेरे बात को? हाँ।
तो चलिए इन तीनों को हम लोग एक एक करके देखते हैं और अच्छे से समझते हैं, क्योंकि बाबू आपके एग्ज़ाम में यहाँ से प्रश्न बनेंगे, क्योंकि यह सिलेबस में है और प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में यहाँ से आपके प्रश्न पूछे गए हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग देखते हैं कृत्यवाच्य को। कृत्यवाच्य को समझते हैं और यहाँ पे स्टूडेंट आप ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे और अपने नोट्स में जो जो बात मैं बताऊंगा उसे नोट भी करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कृत्यवाच्य को। तो क्रिया के उस रूपांतर को कृत्यवाच्य कहते हैं जिससे वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध हो। स्टूडेंट, कर्ता, क्रिया और कर्म मैं आपको कंप्लीट करा चुका हूँ। इसको बहुत ही अच्छे और बेहतरीन ढंग से इसके पहले वाले जितने भी हमारे लेक्चर आए हैं उस लेक्चर में हम आपको बता चुके हैं, कंप्लीट करा चुके हैं, अच्छे ढंग से एक्सप्लेन किए हैं, आपको बताए हैं। तो अगर आप नहीं देखे हैं उस लेक्चर को तो जाकर देखिए, सीरियल नंबर से जितने भी हमारे लेक्चर हैं हिंदी के उसको देख लें। और जो स्टूडेंट देखे हैं और वह भूल रहे हैं तो आप बाबू क्या कीजिए, आपने जो नोट्स बनाए हैं उस नोट्स को रिवीजन करते रहें, रिवाइज करते रहें। और अगर अभी तक आपने नोट्स बनाना शुरू नहीं किए हैं, नहीं किए हैं और ऐसे ही लेक्चर को देखते हैं तो आप गलत कर रहे हैं और अपने आप को धोखा दे रहे हैं, ठीक है। तो नोट्स बनाइए और अभी तक नहीं बनाए हैं तो फिर से लेक्चर को देखिए और नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए, ठीक है। क्योंकि एग्ज़ाम टाइम पे हमारा लेक्चर नहीं, आपका नोट्स ही काम आने वाला है रिवीजन के लिए, ठीक है। तो देखिए, इसमें मुख्य रूप से कृत्यवाच्य को, मतलब कृत्यवाच्य किसे कहते हैं, ठीक है, कृत्यवाच्य को कैसे समझें मैं आपको बता दूं। जिस भी सेंटेंस या वाक्य में, ठीक है, जिस भी वाक्य में कर्ता का बोध हो, ठीक है, कर्ता की प्रधानता या बोध हो, उसको ही हम लोग कृत्यवाच्य कहते हैं। तो स्टूडेंट, इसे हम उदाहरण से समझें, एग्जाम्पल के थ्रू समझें तो आप बेहतर समझ पाएंगे, ठीक है। तो देखिए, बेहतर समझने के लिए मैं दो एग्जाम्पल आपके लिए लेकर आया हूं और मुझे उम्मीद है कि इस दो एग्जाम्पल के थ्रू आप बहुत ही अच्छे ढंग से समझ लेंगे। देखिए, पहला हमारा एग्जाम्पल है मोहन केला खाता है। सुन रहे होंगे तो देखिए, मोहन केला खाता है। तो देखो स्टूडेंट, इसमें क्रिया क्या है, आप बताना मुझे कमेंट में कि इसमें क्रिया कौन है, ठीक है। तो देखिए, इसमें क्या मतलब कि केला कौन खा रहा है, तो मोहन। इसमें प्रधानता किसकी है, तो कर्ता की है। कर्ता इसमें कौन है, तो स्टूडेंट कौन है, तो इसमें मोहन हमारा क्या है, कर्ता है। क्या है, कर्ता है। तो आप समझ रहे होंगे, जब किसी भी वाक्य में कर्ता की प्रधानता दिखे तो आप उसमें कृत्यवाच्य को आराम से चुन सकेंगे। तो मोहन जो है हमारा यह कृत्यवाच्य है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे अजय पुस्तक पढ़ता है, ठीक है, क्या लिखा है यहाँ पे, अजय पुस्तक पढ़ता है। तो इसमें देखो अजय जो है हमारा यह कृत्यवाच्य है, क्योंकि इस पे डायरेक्ट रूप, ठीक है, से हमारे कर्ता पे पूरा बोध आ रहा है, कर्ता की प्रधानता को यहाँ प्रस्तुत किया जा रहा है, कर्ता को दिखाया जा रहा है, तो हमारा यह कृत्यवाच्य होगा, ठीक है। क्योंकि पुस्तक कौन पढ़ रहा है, तो अजय पढ़ रहा है, पढ़ रहा है। तो इस सेंटेंस में पूरा बोध किस पे जा रहा है, तो अजय पे जा रहा है, और अजय ही हमारा कर्ता है जो काम को कर रहा है। तो आपका यहाँ से कृत्यवाच्य कंप्लीट हो गया होगा। मुझे उम्मीद है कि आप कृत्यवाच्य को अच्छे ढंग से समझ गए होंगे, ठीक है। अगर नहीं समझे होंगे तो प्लीज़ कोशिश कीजिए समझने के लिए और दोबारा से इस वीडियो को देखें पीछे करके, ताकि आपको यह समझ में आ सके। बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मैं बहुत ही अच्छे ढंग से कोशिश किया हूँ आपको इसको समझाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कर्मवाच्य, ठीक है। कर्मवाच्य देखेंगे तो स्टूडेंट इसके नाम से भी आपको समझ में आ रहा होगा। जैसे कि यहाँ आप कृत्यवाच्य से समझे हैं कि जिस वाक्य में कर्ता का बोध होता है उसे कृत्यवाच्य कहते हैं, और ऐसे ही यहाँ पे कर्मवाच्य दिया है तो यहाँ से भी आप स्पष्टीकरण कर सकते हैं कि यहाँ पे जिस वाक्य में कर्म का बोध हो, कर्म की प्रधानता को बोध, बोध यानी कि दिखाया जाए, यानी कि बोध कराया जाए, उसे हम लोग कर्मवाच्य कहते हैं। तो चलिए इसको देखते हैं हम लोग। देखिए, क्रिया की उस रूपांतर को कर्मवाच्य कहते हैं। क्रिया की, इसमें क्रिया मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। वाच्य में हमारा क्रिया मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और क्रिया के बारे में आप जानना चाहते हैं तो हमारे पिछले लेक्चर को जरूर देखें, ठीक है। मैं एक सीक्वेंस वे में पढ़ा रहा हूँ ताकि इसके आगे जो भी ऐसा चैप्टर है उससे रिलेटेड यानी कि जोड़ करके पढ़ा रहा हूँ, ताकि उसके आगे जो भी ऐसा कॉन्सेप्ट आए आप समझ सके, ना कि उसे ना समझ सके, ठीक है। तो देखिए, क्रिया के उस रूपांतर को कर्मवाच्य कहते हैं जिससे वाक्य में कर्म की प्रधानता का बोध हो। देखिए, इस वाक्य में हमारे कर्म की प्रधानता का बोध होगा, ठीक है। किसका? तो कर्म का। कर्म कौन करता है? तो कर्ता करता है। कर्ता के द्वारा जो कर्म किए जा रहे हैं उसी का बोध इस कर्म वाच्य में होने वाला है। तो देखिए, हम एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताते हैं। हमारे पास तीन एग्जाम्पल दिए हुए हैं और इन तीन एग्जाम्पल्स के थ्रू हम आपको कर्मवाच्य है इसको अच्छे ढंग से समझा पाएंगे, पूरे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाएंगे, ताकि आपको अच्छा से समझ में आ सके। देखिए, कवियों द्वारा कविता लिखी गई, देखो स्टूडेंट, कवियों द्वारा कविता लिखी गई, आप समझ रहे होंगे द्वारा। देखिए कविता लिखी गई किनके द्वारा? कवियों के द्वारा लिखी गई। यहाँ पे लिखी गई जो है हमारा, यह क्या है हमारा? कर्मवाच्य है। यही हमारा कर्म है, तो इसमें कर्म की प्रधानता को दिखाया जा रहा है, तो यही हमारा कर्मवाच्य हो जाएगा। देखो एक छोटा सा प्यारा सा ट्रिक मैं बताऊंगा, आप नोट कर लेना, स्टार पॉइंट देखकर कर्मवाच्य के नीचे मैं अभी बताता हूँ इस दो एग्जाम्पल को एक्सप्लेन करके अच्छे से समझा कर, ठीक है। देखिए रोगी को दवा दी गई, ठीक है, रोगी को दवा दी गई। मेरे प्यारे स्टूडेंट यहाँ से समझना कि यहाँ पे कर्म की प्रधानता क्यों है। देखिए यहाँ पे अगर कर्म की प्रधानता नहीं होती तो हमारा रोगी जो है, अगर उसको दवाई नहीं दिया जाता तो वह जो रोगी है वह अच्छा नहीं होता, ठीक नहीं होता, रोग से मुक्त नहीं होता। तो यहाँ पे रोग जो रोग मुक्त करने की एक ही उपाय है कि दवाई देना होगा, उनको दवा देना होगा। तो यहाँ पे कर्म की प्रधानता दिखाई जा रही है। देखो उस उससे पुस्तक पढ़ाई गई, किससे? उससे पुस्तक पढ़ाई गई या उसके द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, ठीक है, उससे पुस्तक पढ़ाई गई या उसके द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, यह भी हमारा कर्मवाच्य है, इसमें भी हमारे कर्म की प्रधानता है। अब आप कहेंगे कि ट्रिक क्या है मुझे बता दीजिए। तो देखो स्टूडेंट, एक छोटा सा प्यारा सा ट्रिक है जिसे आप फॉलो कर सकते हैं अपने कर्मवाच्य को पहचानने के लिए। तो कर्मवाच्य को अगर पहचानना है तो इस प्यारे से ट्रिक को आप ज़रूर फॉलो करेंगे, ठीक है। चलिए पेन का कलर चेंज कर ले ताकि आपको आसानी से दिख सके। चलिए देखिए एक छोटा सा ट्रिक है जिसे आप ज़रूर फॉलो करेंगे। देखिए हम आपको बताते हैं कि जिस भी सेंटेंस में, ठीक है, चलिए नेक्स्ट पेज लेकर आपको हम बता रहे हैं, ठीक है, नेक्स्ट पेज लेते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं। देखिए जिस भी सेंटेंस में या वाक्य में, ठीक है, जिस वाक्य में आपको, किसमें, वाक्य में, ठीक है, वाक्य में, ठीक है, द्वारा दिखे ना, ठीक है, क्या दिखे, द्वारा दिखे। अगर किसी भी वाक्य या किसी भी सेंटेंस में अगर द्वारा लिखा हुआ दिखे तो वहाँ पे आप डायरेक्ट समझ लेना कि यह हमारा क्या है, कृत कर्मवाच्य है, ठीक है। क्या है हमारा, कर्मवाच्य है। क्या है, तो कर्मवाच्य है। वहाँ से एक छोटा सा यह ट्रिक बना, आपको मैं बता दिया हूँ, इस ट्रिक को आप फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए जैसे कि एग्जाम्पल में यहाँ द्वारा लिखा हुआ है, इस द्वारा से क्या प्रतीत होता है कि यह हमारा कर्मवाच्य है। उसके बाद रोगी को, इसमें तो द्वारा नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको अपने माइंड सेंस से समझना होगा कि कर्म की प्रधानता दिखाई जा रही है या नहीं।
उसके बाद उससे या उसके द्वारा, यहाँ पे द्वारा आ रहा है तो यहाँ से हमारा कर्मवाच्य क्लियर होता है। मुझे उम्मीद है स्टूडेंट यहाँ से आपको समझ में आया होगा। अगर आया है तो अगर अभी तक हमारे इस लेक्चर को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक अपने फ्रेंड्स को इस लेक्चर को शेयर नहीं किए हैं और उन्हें हमारे Siksha Hub चैनल के बारे में नहीं बताए हैं तो उन्हें अपना सुझाव ज़रूर दें और उनको भी यह लाभ आ, लेने की मौका प्रदान करें ताकि वो भी पढ़कर कुछ अच्छा कर सकें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा एक बचता है भाववाच्य। अब बाबू आप दो वाच्य को देखिए, एक कृत्यवाच्य एक कर्मवाच्य, और उसके नाम से ही स्पष्टीकरण हो रहा है कि जिसमें भाव, जिसमें कर, कर्मवाच्य है वह उसमें कर्म की प्रधानता, जिसमें कृत्यवाच्य है उसमें क्रिया की प्रधानता, कर्ता की प्रधानता, सॉरी। और ऐसे ही आपको नेक्स्ट दिखा भाववाच्य, तो इसमें भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जिसमें जिस वाक्य में भाव की प्रधानता होती है उसे ही हम लोग भाववाच्य कहते हैं। हाँ सच है। तो चलिए इसको हम देखते हैं। ठीक, देखिए क्रिया के उस रूपांतर को भाववाच्य कहते हैं जिसकी जिससे वाक्य में क्रिया अथवा भाव की प्रधानता का बोध हो। ठीक है, इसमें भाव की प्रधानता का बोध हो। जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू आप समझेंगे तो देखिए, श्याम से टहला टहल श्याम से टहला भी नहीं जाता। क्या? श्याम से टहला भी नहीं जाता। जो श्याम है उनके भाव को यहाँ स्पष्टीकरण किया जा रहा है कि उनसे टहला नहीं जा रहा है। ठीक है, मुझसे झूठ नहीं, सॉरी उठा नहीं जाता। ठीक है, मुझसे उठा नहीं जाता। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, धूप में चल चला नहीं जाता। देखिए जिनके जो भाव को स्पष्ट कर दे, जिसमें भाव की प्रधानता हो, जिसमें भाव का बोध हो, जिस भी सेंटेंस में, वाक्य में, उसमें भाववाच्य होगा। ये एक छोटा सा प्यारा सा ट्रिक है जिसमें नहीं लगा रहे। ठीक है, ट्रिक जो है हमारा, जिसमें नहीं लगा रहे, जिस वाक्य में नहीं का नहीं लगा रहे, नहीं जो शब्द है यह लगा रहे, वह हमारा डायरेक्ट वाच्य जो होगा वो भाववाच्य होगा। तो आपको यहाँ तक कंप्लीट हो गया। चलिए यहाँ तक अगर कंप्लीट होता है तो कुछ ऐसे और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसे आप देख लें, और देखने के बाद आज की इस लेक्चर को इतने ही छोटे से लेक्चर में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट है, हम दिखाते हैं आपको। पहले देखिए कृत्यवाच्य से कर्मवाच्य में बदलना दिखा सिखाते हैं हम आपको, बताते हैं कि कृत्यवाच्य से हम लोग डायरेक्ट कर्मवाच्य में कैसे बदल सकते हैं। मेरे प्यारे स्टूडेंट, पैसिव वॉइस और एक्टिव वॉइस आप इंग्लिश में पढ़ेंगे, वहीं हमारा हिंदी में कृत्यवाच्य कर्मवाच्य है। ओके, तो देखिए हम आपको बताते हैं, अब इंग्लिश का भी सिलेबस हम लोग जल्द ही शुरू करने वाले हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा है सचिन मैच खेलने चेन्नई जाएंगे। जो सचिन है वो मैच खेलने चेन्नई जाएंगे। अगर इसको हम लोग कर्मवाच्य में परिवर्तित करें, परिवर्तन करें, तो हम लोग कैसे लिखेंगे इस वाक्य को? तो देखिएगा कैसे लिखेंगे, सचिन के द्वारा मैच खेलने चेन्नई जाया जाएगा। सचिन के द्वारा, देखिए यहाँ पे के द्वारा आ गया, ये तो हमारा डायरेक्ट कर्मवाच्य हो जाएगा। मैं एक छोटा सा ट्रिक बताया हूँ, आप समझ रहे होंगे। देखिए राकेश पुस्तक पढ़ रहा है, राकेश पुस्तक पढ़ रहा है, और इसको हम लोग चेंज करेंगे किसमें, कर्मवाच्य में। तो राकेश के द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है, के द्वारा आ रहा है, तो के द्वारा पे आप विशेष ध्यान रखेंगे किसी भी सेंटेंस में, किसी भी वाक्य में। अगर के द्वारा दिखे तो वहाँ पे हमारा कर्मवाच्य आराम से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए तीन नंबर एग्जाम्पल है, मित्र विपत्ति में मदद करते हैं, मित्रों के द्वारा विपत्ति में मदद की जाती है। देखिए की द्वारा को आप ध्यान देंगे तो कर्मवाच्य आसानी से पकड़ लेंगे, और कृत्यवाच्य पकड़ने के लिए आपको कर्ता पे विशेष ध्यान देना होगा, और भाववाच्य में भाव को देखना होगा कि उसमें भाव जाहिर किया जा रहा है या नहीं, ठीक है। तो समझ लिए तो समझ लिए तो एक प्यारा सा दो तीन ऐसे प्रश्न हैं जिसका जवाब दे दीजिए और हम आपको बता दें। देखिए प्रश्न हमारा कह रहा है, यहाँ पे प्रश्न कह रहा है कि देखिए जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता हो वह क्या कहलाता है हमारा? तो स्टूडेंट आपको मालूम है कि वह कृत्यवाच्य कहलाता है। क्या कहलाता है? कृत्यवाच्य कहलाता है। रहा बात दो नंबर क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता हो वह क्या कहलाता है? तो वह वह क्या कहलाता है? कर, कर्ता, ठीक है स्टूडेंट, कर्ता। दोनों क्वेश्चन जो हैं हमारे, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे कर्म की प्रधानता, ठीक है, यहाँ पे जब कर्म की बात आ रही है स्टूडेंट कर्म की, तो यहाँ पे जो हमारे राइट आंसर जो होने वाले हैं यहाँ पे हमारे वो हो जाएंगे हमारे कर्मवाच्य, ठीक है, क्या हो जाएगा? कर्मवाच्य। लेकिन यहाँ पे कर्ता आ रहा है तो यहाँ पे हमारे कृत्यवाच्य हो जाएंगे, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, वाच्य को पूरा अच्छे से कंप्लीट हो चुका है वाच्य जो आपका चैप्टर है। और रहा बात स्टूडेंट, अगर जो भी मेरे प्यारे स्टूडेंट मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं और चाहते हैं CHS का preparation करना, तो हमारे सिलेक्शन बैच को ज्वाइन कर ले, और ज्वाइन करने के लिए इस नंबर पे आप अपना क्लास और किस क्लास का तैयारी करना चाहते हैं, कौन से क्लास के लिए, और अपने नाम जो है वह हमें इस नंबर पे सेंड करें, आपको बैच में ज्वाइन कर लिए जाएंगे, ठीक है, कर दिए जाएंगे। तो स्टूडेंट, यह लेक्चर आपको कैसा लगा? क्या वाच्य पढ़कर आपके अंदर कॉन्फिडेंस आया कि अब वाच्य से कोई भी ऐसा प्रश्न बने हमारे एग्ज़ाम के लेवल का तो हम उसे छोड़ कर नहीं आएंगे, बल्कि उस क्वेश्चन को मतलब करके आएंगे, उस प्रश्न का हल करके आएंगे। तो स्टूडेंट, आज का हमारा लेक्चर यहीं पे कंप्लीट होता है। और आपका जो भी डाउट है, आप जो भी कहना चाहते हैं हमसे डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, या हमारे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, या हमारे इंस्टाग्राम सोशल मीडिया पे भी हमसे जुड़कर बातें कर सकते हैं। आपके पास अनेकों ऑप्शन हैं, आप जो चुनना पसंद करें। तो आप हमारा आ, क्या कीजिए, जो भी है आप यूज़ कीजिए, और उसके बाद जो भी आप कहना चाहते हैं कहीं भी हमें कह सकते हैं, उसका सॉल्यूशन हम ज़रूर देंगे। तो स्टूडेंट, आज के लेक्चर को हम लोग यहीं पे कंप्लीट करते हैं। तो ऐसा ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, बाय बाय।